अगर ये 10 लक्षन नजर आएं, तो तुरंत अपने लिवर की जाच करवाएं 10 Early Science of Liver Damage हमारे दिल, दिमाग, फेफडे और किड्ने की तरह हमारे लिवर भी शरीर में पाए जाने वाला सबसे महतपूर्ण ओर्गन होता है ये हमारे पेट यानि की Abdominal के उपरी राइट वाले हिस्से में मौजूद होता है लिवर मनुश्य के शरीर में पाए जाने वाला सबसे बड़ा ओर्गन होता है जिस तरह से घर में लगा आरो या Water Purifier दोशित पानी में मौजूद सारी गंदगी को फिल्टर करके उसे साफ बना देता है ठीक इसी तरह हमारे लिवर भी बॉडी में मौजूद सारी गंदगी और विशाली पदार्थों को फिल्टर करके हमारे खून को साफ और बॉडी को स्वास्त बनाये का काम करता है और इतना ही नहीं हमारी बोडी द्वारा किये जाने वाले कई तरह के कारे पूरी तरह हमारी लिवर पर भी निर्भर करते हैं चोट लगने पर जखमों को भरना, बोडी में हार्मोस का संतुलन बनाना, भोजन में मौजुद पोश्यक तत्मों को ग्रहन करना, शरीर का वजन घटाना, बढ़ाना या मसस का निर्मान करना, कॉलिस्टॉल या शुगर लिवल का बैलेंस बनाकर ज़रूरी विटामिन्स और मिनरल्स को स्टोर करके रखना, दवाईयों, जहरीले पदार्थों और खराब भोजन के बुरे असर से हमारी बोडी को बचा कर रखने जैसे लगबख 400 से भी ज़्यादा काम डायरेक्ट और इंडायरेक्ट तरीके से हमारी लिवर से ही जुड़े होते हैं, इसलिए लिवर से छोटी खराबी भी कई गंभीर समस्याओं और विमारियों को जन्मे दे सकती है, ऐसी कोई भी चीज़ जिसका काम गंदगी को साफ करना या फिल्टर करना होता है, समय के साथ साथ अगर वो खुद भी धीरे धीरे दूशित हो जाता है, लिवर में आई खराबी के संकेत क हमें बताने की कोशिश करती है, ऐसे कई लक्षन होते हैं जिनसे हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि हमारे लिवर ठीक तरह से काम कर रहा है या नहीं, आईए जानते हैं 10 ऐसे संकेतों के बारे में, जब हमारे लिवर हमसे मदद की पुकार करता है, अक्सर पेट खराब रहन बार-बार गैस बनना या डकारे आना, खाना ठीक से ना पचना, जी में चलाना या उल्टी जैसा लगना, लिवर खराब होने की सबसे शुरुआती लक्षन होते हैं, जब हमारे लिवर में विशाले पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है, तो जरा सा बाहर का खाने पर भ खाना ठीक से पचाने में मुश्किर होने लगती है, अगर आपका रोजाना ठीक तरह से पेट साफ नहीं होता, या आप पेट से संबंदित समस्या से लगातार परिशान रहते हैं, तो इसका संबंद आपकी लिवर से भी हो सकता है, ऐसे स्थिती में पेट से जोड़ी किसी जादा ठकान और जादा आलस आना शुरू हो जाता है, वैसे लगातार स्ट्रेस और हैक्टिक लाइफ के चलते ठकान होना एक आम बात है, लेकिन जब ये रोज-रोज होने लगता है, और कभी-कभी हमारी बॉड़ी में कमजोरी महसूस हो, तो इसका सीधा संबंद हमारी ल जरूत पढ़ने लगती है, अगर किसी व्यक्ति को रोजाना बहुत ज़्यादा ठकान महसूस करने की प्राबलम फेस करते हुए, दो महिने से भी ज़्यादा समय हो जाता है, तो उसे एक बार अपने लिवर का चेक अप जरूर करा लेना चाहिए, जब हमारे लिवर में वि चर भी बढ़ रही होती है, तो ऐसे बढ़ रही वजन को कम करना एक बहुती मुश्किल काम बन जाता है, इसलिए जिन लोगों को सब कुछ करने के बाद भी एक लंबे समय से बढ़े हुए मोटापे से छुटकारा नहीं मिल लहा है, उन्हें एक बार अपने लिवर का चेक की तरह काम करती है, जहां हमारे सभी अंदरूनी अंग एक दूसरे से जुड़े होते हैं, लिवर और पेट की खराबी साथ साथ चलती है, यानि कि लिवर खराब होने पर पेट खराब होने की संभावना भी काफी बढ़ जाती है, पेट खराब होने पर हमारी सांसों में ब जो दूसरे कामों के साथ साथ लिवर को अपने आपको भी रिपेर भी करना पड़ता है तो ऐसे में वो कमजोर और धीमा बढ़ने लगता है लिवर के धीमे होने की वज़े से बॉडी का ब्लेड प्रेशर बढ़ जाता है और बॉडी में मुझूद फ्लूड यानि की तरल श तो इसे जॉन्डिस यानि की पीलिया का लक्षन माना जाता है लेकिन क्या हम जानते हैं कि पीलिया खुद अपने आप में लिवर खराब होने की निशानी होती है कमजोर लिवर बॉडी में बिली रुबिन की मातरा को बढ़ा देता है बिली रुबिन हमारी बॉडी में पा बाहर निकालने की कोशिश करता है, जिसकी वज़े से पेशाब का कलर पीला, ओरेंज या ब्राउन नजर आने लगता है। थोड़ी थोड़ी खुज़ली भी होती है, जब हमारे लिवर ठीक तरे से काम नहीं करता तो इसका सीधा असर हमारे पाचन पर पड़ता है। ज़्यादा तर जब तवचा पर खून के ठक्के जमते हैं या नीला पढ़ जाता है तो ये चोट लगने की वज़े से होता है लेकिन जब ये बिना वज़े है बॉड़ी पर नजर आने लगे ये हलकी फुल की चोट से ही तवचा पर नीला पढ़ना शुरू हो जाए तो ये कमजोर होने का संकेत होता है क्योंकि लिवर में खराबे आने से ये हमारी नसों को कमजोर बनाता है जिसकी वज़े से हमारी तवचा की नसं पहले से ज़्यादा थकने लगता है थकान की वज़े से हमारे लिवर में गर्मी बढ़ती है जो कि हमारे पूरे शरीर का तापमान बढ़ा देती है और गर्मी बढ़ने की वज़े से पसीना भी ज़्यादा निकरने लगता है जिन लोगों का लिवर ठीक तरह से काम नहीं कर रहा होता उनकी बॉडी में हमेशा गर्मी दूसरों के मुकाबले जादा होती है अगर आपको अपने लिवर के आसपास वाले एरिया में दर्द होता रहता है तो ये निशानी है कि आपकी लिवर की सेहत ठीक नहीं है रिसर्च से पता चला है कि हमारे लिवर में कम से कम 50 से जादा अलग लग तरह की बीमारियां लग सकती है कुछ बीमारियां लोगों को बचपन से ही होती है और कुछ खराब खान पान या शराब का जादा मातरा में सेवन करने से हो जाती है अगर हमारा लिवर ठीक तरह से काम नहीं कर रहा होता है तो इसकी वज़े से लिवर के आसपास वाले हिस्सों में हलका हलका दर्द महसूस हो सकता है और कई बार ये दर्द बहुत जादा भी बढ़ जाता है लंबे समय तक अगर लिवर की खराबी को अन देखा किया जाए तो लिवर में सूजन भी आने लगती है तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे लक्षन जो बताते हैं आपकी लिवर की सेहत ठीक नहीं है अगर आपको इन मेंसे कुछ लक्षन नजर आते हैं तो इनने कभी भी एग्नोर ना करें यदि आप या आपकी परिवार और मित्रों में से किसी को भी लिवर से संबन्दित समस्या है तो इस वेशे पर आगे आने वाली वीडियो में हम जानेंगे कुछ बहुत ही असरदार घरेले नुस्खों के बारे में जिनके इस्तिमाल से मात्र तीन दिनों में ही लिवर में मुझूद सारी गंदिकी को दूर करके उसे पहले से जादा सेहत मंद बनाया जा सकता है इसी के साथ उमेद करते हैं कि आज की ये वीडियो आपके जीवन में बहुत ही कारगर सिद्ध होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें कॉमेंट करें अगर आप पहला वीडियो जल्द से जल्द देखना चाहते हैं और स्वास्त संबंदी हर तरह की जानकारी तुरंत पाने के लिए फिटनेस सीकेट्स को सब्सकाइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ